नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। अगले तीन दिनों में कुछ ऐसी बड़ी सफलताएं आपके हाथ लगने वाली हैं जो दोस्तों आपको इस बात की गारंटी दिलाएगा कि आप अपने जीवन में इन्हीं दिनों में सफल होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अब एक एक राज बड़ी ही गंभीरता के साथ आपको सुनने की आवश्यकता है। बता दें कि दोस्तों, अब आपके नसीब में जो कुछ भी लिखा है वह अब आपको मिलने वाला है। यूँ कहें तो दोस्तों कि अब आपके हिस्से की खुशियाँ आपकी झोली में आने वाली हैं। और दोस्तों, बहुत ही बड़ा चमत्कार माता रानी की कृपा से अगले तीन दिनों में आपके जीवन काल में होने वाला है। बता दें कि आज की ये पूरी वीडियो आपके सामान्य ग्रह गोचर के आधार पर बनाई गई है एवं चंद्र राशि पर आधारित है। ऐसे में दोस्तों, आप वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और ख़ास तरीके से देखिएगा, इसीलिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस करने की गलती ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आपकी सारी परेशानियां छूमंतर होने वाली हैं। बिगड़ी ज़िंदगी भी अब सुधरने वाली है। मान लो कि किस्मत का लिखा पैसों का पेड़ मिलने वाला है। और आज की वीडियो आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगी। इस वीडियो में आप संपूर्ण राशिफल के बारे में जानेंगे, इसे मिस ना करें और हो जाइए सावधान, क्योंकि आपके सर पर है माता रानी का आशीर्वाद। और पिछले कई सालों से दोस्तों आपके जीवन में बड़ा ही अच्छा समय आया है और बहुत ही बुरे समय को भी आपने हंसकर टाल दिया है। बस आपकी यही प्रवृत्ति है जो औरों से आपको अलग बनाती है और इसी कारण ईश्वर ने केवल आप ही को चुना है एक अच्छा आशीर्वाद देने के लिए। देखिए, माता रानी का आशीर्वाद हर किसी को नहीं मिलता है, इसलिए यदि आप माता रानी का आशीर्वाद चाहते हैं तो आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय माता दी ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके तीन दिनों के महाराशि फल के बारे में। देखिए, जिन लोगों ने आपको परेशान किया है उन लोगों को अब माता रानी की कृपा से दंड मिलने वाला है और उसकी सारे रचे हुए षड्यंत्र अब उस व्यक्ति को ही महंगी पड़ने वाली हैं। देखिए, प्रभु तो आखिरकार प्रभु है, उसकी लीला को कौन ही समझ सकता है, उसकी लीला तो अपरंपार है। वहीं साथ ही में दोस्तों, अंतरिक्ष में भी इन तीन ग्रहों ने बड़ा ही भयानक संकेत भेजा है। आखिर क्या संकेत है आपकी ग्रह स्थितियों का, ये जानने के लिए आपकी आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा ताकि संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो। इस समय आपका सामान्य जीवन कैसा होगा, आपके ग्रह सितारे कैसे रहेंगे और किन-किन बातों का ध्यान रखना है, किन बातों को आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है, तो इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं।
आपको तर्क शक्ति प्रदान होगी।
जिससे आप उचित निर्णय ले पाएंगे। ये निर्णय आपकी दोस्तों ज़रूरतों को आगे जाकर अच्छा प्रभाव डालेगा। आज के दिन भूमि निवेश के लिए फ़ायदेमंद रहने वाला है। आप अपनी शक्ति और कमजोरियों को अच्छे से जानते हैं, लगातार लक्ष्य की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे हैं। दोस्तों ये आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा और मधुर बनाए रखने में विशेष प्रयास रहेगा तथा आपके व्यक्तित्व की सराहना भी होगी। आप जल्दबाजी के बजाय सहज तरीके से सोच समझकर अपने कार्य को पूर्ण करने की कोशिश करें। आपके कार्य खूब अच्छी तरह से बनते जाएंगे तथा बच्चों के साथ में दोस्ताना व्यवहार रखें। ज़्यादा रोक टोक करने से मनोबल कमज़ोर होगा। दोस्तों लापरवाही की वजह से आपके जीवन में कुछ गड़बड़ हो सकती है। धैर्य और शांति बनाकर रखें। सुकून पाने के लिए जतन का सहारा लें। दोस्तों सेहत से संबंधित मंद मंद बुद्धि थोड़ी कंट्रोल में करने की आवश्यकता है। जितना जागरूक होंगे जिससे आपकी स्थिति कुछ बेहतर हो सकती है। तो दोस्तों संबंधी व्यवस्थाओं में कुछ बदलाव लाने की संभावना बन रही है। कामकाजी महिलाओं को घर व्यवसाय की संभावनाएं लग रही हैं, इसलिए दोस्तों वैवाहिक संबंधों में नज़दीकियां बढ़ेंगी। युवा वर्ग अपने प्रेम संबंध पर थोड़ा सा बदलाव ला के रखेंगे। दोस्तों आप अपने काम पर ध्यान देंगे। आपके अंदर अधिकार की भावनाएं उत्पन्न होंगी। व्यापारी वर्ग के लिए समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है तथा दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे नतीजे भी मिल सकते हैं। तथा दोस्तों आज के दिन अचानक से कुछ खर्चे भी आपके आ सकते हैं। यदि आपको कोई फैसला लेने में परेशानी हो रही है तो किसी बड़े से सलाह लें। आपके लिए आर्थिक समय अच्छा रहेगा। पारिवारिक माहौल सुखद बना रहेगा। किसी विपरीत लिंगी के प्रति आकर्षण बना रह सकता है। ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ये होना बड़ा ही स्वाभाविक है। इसके साथ दोस्तों आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। किसी के भी तरफ आकर्षित होने का मतलब ये नहीं है कि आप उसके मान सम्मान को ठेस पहुंचाएं। आपको थोड़ा सा खास ध्यान रखने की आवश्यकता है, जो कि दोस्तों आपके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों कुछ समय आपको सुकून और आराम के लिए समय निकालें। सार्वजनिक स्थानों पर जाने का मौका मिलेगा और दोस्तों थोड़ा सा आपको व्यापार से संबंधित निर्णय लेने में मुश्किलें आ सकती हैं। दोस्तों माँ लक्ष्मी का आप सभी पर आशीर्वाद बना रहेगा, जिसके कारण दोस्तों आपको बड़ी उपलब्धि हासिल होगी। बड़ों की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। परिवारजनों के बीच में मनमुटाव की स्थिति की वजह से घर की व्यवस्था डगमगा जाएगी। सजाता और शांति से मामला सुलझाएं।
प्रेम संबंधों में नज़दीकियां बढ़ेंगी तथा डेटिंग के अवसर भी मिल सकते हैं। दोस्तों, अपने हालातों को देखने का नज़रिया बदलने की आवश्यकता है, तभी नए रास्ते मिल सकते हैं। केवल अपने पक्ष को सही मानकर अन्य लोगों की बातों को ठुकराने से एक दूसरे के साथ में दूरी बढ़ सकती है। हालांकि आज किसी खास कार्य में सफलता पाने के बहुत अधिक परिश्रम की आवश्यकता है, परंतु आपको अवश्य ही कामयाबी मिलेगी। प्रॉपर्टी अथवा वाहन पर खरीद संबंधी कार्य में गतिविधियां आएंगी और नए समय पर कार्य संपन्न हो जाएंगे। किसी भी मामले में ज़्यादा हस्तक्षेप करना उचित ना रहे, इसका नकारात्मक असर आपके मान सम्मान पर पड़ेगा। कुछ समय बच्चों की समस्याओं को सुनने और सुलझाने में समय अवश्य लगाएं। खर्च में अविष्ता की वजह से अपने रिश्तों को सही संभालना ज़रूरी है। और दोस्तों, जिम्मेदारियों पर भी ध्यान दें। परिवार के प्रति जिन लोगों का विश्वास आप लोगों के लिए कम होता हुआ नजर आ रहा है, उसका कारण जानने की कोशिश करें। अभी के समय में आपको अपना पक्ष समझना ज़रूरी होगा। फिर भी आपके द्वारा किसी भी प्रकार का व्यवहार या फिर काम गलत ना हो, इस बात का ध्यान रखें। बात करते हैं लव लाइफ के बारे में। इस समय आपके पिता या फिर शिक्षकों के लिए संकट का समय हो सकता है। ऐसे में दोस्तों, उन्हें अनदेखा ना करें, क्योंकि वो आपकी शक्ति का आधार है। आपकी बातचीत का कौशल आपके प्यार को गहरा कर देगा। और दोस्तों, आज आप जिस भी व्यक्ति से मिलेंगे वे आपके पूर्व रवैये और कसर में से बच नहीं पाएंगे। हर कोई आपके क्षमताओं और भावनाओं की तारीफ करेगा। यदि आपका प्यार एक तरफा है तब भी चिंता ना करें। जैसे जैसे आपका क्रश आपको अधिक जानेगा, वैसे ही वह आपकी नज़दीकियां बढ़ती जाएंगी। इसलिए दोस्तों, कोशिश करते रहें। बात करते हैं करियर के बारे में। आज आप आधिकारिक मामले या फिर भाई बहन की परेशानियों को लेकर तनाव में आ सकते हैं। मौजूदा आर्थिक माहौल और अन्य परिस्थितियों में आपको आत्मविश्वास की ज़रूरत है, किंतु सामान या फिर धन को लेकर चिंतित ना हो, क्योंकि भविष्य में अतिरिक्त आय की संभावनाएं हैं। बिक्री या फिर सौदे के लिए महत्वपूर्ण दिन है। आप जानते हैं कि सफल होने के लिए क्या करना चाहिए और आप अपने कौशल का उपयोग करने से नहीं डरते हैं। याद रखें कि अगर शुरुआत अच्छी हो तो आधा काम वहीं पर ही हो जाता है। बात करते हैं सेहत यानी स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। विपरीत परिस्थिति में परेशान होने की बजाय समाधान ढूंढने का प्रयास करें। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा और अंत तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।